Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ias Point में। आई होप गाइस आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप सभी की स्टडी भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, हमने पृथक्करण की विधियों के बारे में जाना और हम एक विधि के बारे में और जानेंगे। जैसे कि आप सभी लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं संतृप्त विलयन, तो संतृप्त विलयन के बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। गाइस संतृप्त विलयन के बारे में जानने से पहले हम इसके थ्री वर्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जान लेते हैं अब हम कि वो थ्री वर्ड्स आखिर है क्या। आप ले लीजिए गोलक, घोल, घोलक और घोलित। ठीक है, ये हमारे थ्री वर्ड्स हैं। इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि घोल, गोलक और घोलित आखिर क्या होते हैं। तो guys you listen to me carefully. पहले हम जान लेते हैं घोल के बारे में कि आखिर घोल वर्ड का क्या मीनिंग होता है। गाइस जैसे कि हम पानी के साथ नमक को घोलते हैं, ठीक है गाइस, जैसे हम पानी के साथ नमक को घोलते हैं, उसका मिश्रण बनाते हैं, तो उसी को कह रहे हैं हम घोल। क्या कह रहे हैं गाइस? हम घोल कह रहे हैं। आपको फिर से ध्यान देना है गाइस, पानी के साथ नमक का मिश्रण कहलाता है घोल। क्या कहलाता है? पानी के साथ नमक का मिश्रण कहलाता है घोल। अब हम जानेंगे कि घोलक आखिर क्या होता है। इसका सेकंड वर्ड है घोलक, और घोलक के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि घोलक क्या होता है। गाइस जब भी हम पानी, ठीक है गाइस, जब भी हम पानी के साथ नमक को मिलाते हैं तो उस पानी को कहते हैं घोलक। क्या कहते हैं गाइस? उसे हम घोलक कहते हैं। आप फिर से मेरे को ध्यान देंगे, जब भी हम पानी के साथ नमक को मिलाते हैं, उसे मिश्रित करते हैं, जो पानी कहलाता है वो क्या होता है? पानी हमारा एक गोलक होता है। हाँ गाइस, आप सभी को ध्यान होगा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था पानी एक सबसे अच्छा घोलक है। पानी अपने अंदर क्या होता है, सारी अशुद्धियाँ जो भी होते हैं हमारे, जो भी पदार्थ होते हैं, उसको क्या करता है, वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, मतलब वो उसके अंदर सब चीज़ें घुलित हो जाती हैं। पानी अपने अंदर सारी अशुद्धियों को अच्छे से घोल लेता है। तो पानी क्या हो गया? पानी एक सबसे अच्छा घोलक हो गया। आप इस वर्ड को अच्छे से ध्यान रखेंगे कि पानी एक सबसे अच्छा घोलक है। आप फिर से ध्यान देंगे घोलक क्या होता है। जब भी हम पानी के साथ नमक को मिलाते हैं, जो पानी होता है वो क्या होता है? हमारा घोलक। ठीक है गाइस, आई होप ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर नहीं आए आपके पास समझ में कुछ भी, तो आप क्या करेंगे, आप एक भी पॉइंट अपने माइंड में नहीं रखेंगे। अगर आपको घोलक समझ में नहीं आता है, गोलक समझ में नहीं आता है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। चलिए गाइस, हम इसका थर्ड वर्ड के बारे में और जान लेते हैं। थर्ड वर्ड है हमारा घोलित, और घोलित के बारे में हम जानेंगे कि घोलित आखिर होता क्या है।
चलिए गाइस हम इसे स्टार्ट करते हैं। घुलित मतलब जो पानी के साथ आ, क्या हो जाता है, जो पानी के साथ मिश्र हो जाता है, ठीक है। घुलित का मतलब होता है जो पानी के साथ मिश्र हो जाता है या फिर मिश्र हो रहा है। नमक, ठीक है, क्या होता है, जो पानी के साथ मिल रहा है वो क्या है हमारा नमक। तो नमक क्या हो गया, घुलित हो गया हमारा। घुलित जो घुलने वाली है, ठीक है, घुलित का मतलब होता है जो घुलने वाली है। तो पानी के साथ गाइस क्या घुलने वाला है, पानी के साथ हमारा नमक घुलने वाला है, तो उसी को हम कह रहे हैं घुलित। तो हम क्या कह रहे हैं गाइस, सॉरी, हम पानी को क्या कह रहे हैं गाइस, हम कह रहे हैं नमक को घुलित, जो पानी में घुल रहा है, ठीक है, जो घुलने वाली चीज है, जो घुलने वाला पदार्थ है वो क्या है, हमारा नमक है। आप इस बात को अच्छे से ध्यान रखेंगे कि घुलित हम किसे कहते हैं। आप एक बार फिर से ध्यान देंगे, घुलित मतलब जो पानी के साथ मिश्र हो रहा है या फिर मिल रहा है, तो क्या हो गया, नमक। क्या है वो जो पानी के साथ मिल रहा है, यहाँ पे जो पानी के साथ मिश्रित हो रहा है वो क्या है गाइस, वो है नमक। तो घुलने वाली पदार्थ हमारा क्या हो गया, नमक हो गया। तो पानी के साथ घुलने वाला पदार्थ हमारा नमक है, तो घुलित क्या हो गया, हमारा नमक हो गया। आप इसको अच्छे से ध्यान में रखेंगे गाइस। अब हमें समझते हैं कि संतृप्त विलयन क्या होता है, ठीक है। हमने इसके थ्री वर्ड्स के बारे में अच्छे से जाना और अब हम जानेंगे कि संतृप्त विलयन आखिर होता क्या है। चलिए अब हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसा कि गाइस अभी मैंने आपको बताया, जब भी किसी घोल में नमक या पानी के घोल में घुलित नमक की मात्रा घुलने वाली है, ठीक है, जो पानी की जो अधिक मात्रा है वो नमक की है जो घुलने वाली है घोलक में, ठीक है। घोलक का मतलब होता है पानी, इट मीन्स कि पानी में नहीं हो सकती। अगर नमक की मात्रा अधिक है तो वो पानी में नहीं घुल सकती है, आप सब भी अच्छे से जानते हैं। तो क्यों नहीं घुल सकती, हम इसके बारे में जानेंगे। तो उस अवस्था को हम क्या कह रहे हैं गाइस, उस अवस्था को हम कह रहे हैं संतृप्त विलयन। क्या कह रहे हैं गाइस, उस अवस्था को हम, उस जो हमारा प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं संतृप्त विलयन। आप ध्यान दें फिर से, जब हम नमक, जो मैंने आपसे कहा कि घुलित के रूप में है, ठीक है, जो हमारा नमक है वो एक घुलित के रूप में है नमक। अब उस घोलक, घोलक का मीन्स मैंने आपको बताया था पानी, जो हमारा पानी है हम उसे कह रहे हैं घोलक, और जो हमारा नमक है उसे हम कह रहे हैं घोलित, ठीक है। और ये सब आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा, आई आई होप। तो अब हम देखेंगे कि जो हमारा पानी है वो गोलक है, ठीक है, तो घुल सकती है। क्या घुल सकता है उसमें, नमक घुल सकता है पानी में। तो उस अवस्था को हम क्या कह रहे हैं, उस अवस्था को हम कह रहे हैं घोल, ठीक है। उस अवस्था को हम घोल कह सकते हैं। और ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा संतृप्त विलयन। क्या हो गया गाइस, ये हो गया हमारा संतृप्त विलयन। आई होप ये भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा।
गाइस अगर हम इसके बारे में थोड़ा और डिस्कस करें कि मतलब मैंने आपको बताया कि वो क्या हो गया, हमारा संतृप्त विलयन हो गया, मतलब अब वह जो नमक है पानी के साथ नहीं घुल पाएगी, ठीक है। जो हमारा नमक है वो पानी के साथ अब बिल्कुल नहीं घुल पाएगा। तो क्यों नहीं घुल पाएगा? यानी कि हम पानी में इतना सारा नमक डाल देंगे, इतना नमक डाल देंगे कि लास्ट में एक ऐसी कंडीशन आ जाएगी जिससे क्या होगा कि लास्ट में एक ऐसी कंडीशन आ जाती है, अब वह जो जल में घुलेगा ही नहीं, जो नमक है वो जल में प्रॉपर तरीके से घुलेगा ही नहीं। क्यों नहीं घुलेगा? क्योंकि अब जो उसमें नमक नमक हो गया, पानी की जो मात्रा है वो इस टाइम काफ़ी कम है नमक के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने क्या करा, नमक उसमें काफ़ी मात्रा में डाल दिया है। तो आपका जो घोल है, <coughs> सॉरी गाइस, जो आपका घोल है तो उसमें क्या होगा, उसमें नमक ज़्यादा हो गया है। अब पानी की मात्रा, पानी के अंदर इतनी क्षमता नहीं रही है कि वह अपने अंदर नमक को घोल सके। इस तरह के घोल को हम कह रहे हैं संतृप्त विलयन। क्या कह रहे हैं गाइस, इस तरीके के घोल को हम कह रहे हैं संतृप्त विलयन, जो बिल्कुल क्या हो चुका है, वो बिल्कुल तृप्त हो चुका है। तो आई होप गाइस ये भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। गाइस हमारा जो फिफ्थ लेसन है वो भी कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपके भी साथ के साथ आप टॉपिक वाइज टॉपिक क्लियर कर रहे होंगे और आप सभी के भी फिफ्थ लेसन एकदम रेडी होंगे, लर्न होंगे आपको। ठीक है गाइस, ये बहुत अच्छी बात है कि आप वीडियो को साथ के साथ देख रहे हैं और देखने के बाद आप इसको टॉपिक वाइज लर्न भी कर लेते हैं। आप पहले इसको समझिए और समझने के बाद अगर आपको नहीं समझ में आता है कोई पॉइंट, आप कमेंट करिए और कमेंट करके आपके जो क्वेश्चन होंगे आपके क्वेश्चन के आंसर ज़रूर दिए जाएँगे। ठीक है गाइज, आप अपने मन में कोई भी डाउट नहीं रखेंगे। मैं फिफ्थ लेसन आपको अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ, तो आपको क्या करना है, आपको भी अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, अगर मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो आपको क्या करना है, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाने देना है मेरा पढ़ाया हुआ, आप उसको अच्छे से लर्न करेंगे। ठीक है, आप क्या होगा कि अगर मैं आपको वन लेसन मैंने आपको पढ़ाया तो आप साथ के साथ वन लेसन कंप्लीट करते गए, मैंने आपको सेकंड पढ़ाया आप सेकंड कंप्लीट करते गए, तो गाइस इससे आपको बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगा कि आप क्या कर रहे हैं, टाइम के अकॉर्डिंग उसको लर्न कर रहे हैं। ठीक है, जो आपकी लर्निंग पावर है, जो आपकी पावर है, तो वो भी काफ़ी इंप्रूव होगी। तो आपको क्या करना है, आपको day by day topic clear करना है। ओके गाइस, आज की वीडियो हमारी यहीं पे फिनिश होती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much guys, bye bye.